नया फीचर ऐड हुआ है अभी फिलहाल, मतलब ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, अभी कुछ दिन पहले एक नया फीचर ऐड हुआ है जिसमें suggested content का ऑप्शन है। वो फीचर क्या काम का है वो सब मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ और ये काफ़ी बेहतरीन मतलब एक तरह से फीचर है। इसका यूज करके आप आसानी से मतलब बहुत सारी कुछ सेटिंग्स हैं जो अपने अकाउंट में कर सकते हैं और वो कौन कौन सेटिंग है, मतलब क्या बेनिफिट इसका है, सब कुछ आपको आज मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाकर लाइव सिखाने वाला हूँ। तो बस चैनल पर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो अगर आपको जरा सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको दिखाता हूँ कि suggested content का जो ऑप्शन है वो आपको क्या काम आने वाला है और क्या बेनिफिट है इसका। तो यहाँ पर सबसे पहले इंस्टाग्राम एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ मैं और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि वो ऑप्शन आपको कहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। आपको अपनी प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक कर देना है। इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन करने के बाद प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक किया और यहाँ पर आपको ऊपर ही ऊपर थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। थ्री लाइन्स पर क्लिक करने के बाद जाना है आपको सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे चलना है। यहाँ पर आपको सिक्योरिटी के जस्ट नीचे एक ऑप्शन दिखेगा suggested content. तो suggested content पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करके आपको इस तरह के ऑप्शन मिलेंगे यहाँ पर। तो इनका क्या यूज है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ऊपर ही ऊपर है सेंसिटिव कंटेंट। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद तीन ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहे हैं, मोर है, स्टैंडर्ड है, लेस है। तो स्टैंडर्ड यहाँ पर ऑटोमेटिक सेव है। तो यहाँ पर ऊपर ही ऊपर शो हो रहा है control how much sensitive content you see from accounts you don't follow, यानी कि हम जिनको फॉलो नहीं करते हैं उनका कंटेंट भी हमें कई बार देखना पड़ता है। जैसे हम अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को चला रहे हैं, हमारे सामने कोई रील आ गई और हमें जैसे कुछ गलत एक्टिविटी है उसमें, या फिर कुछ कोई एटीन प्लस कंटेंट है, या फिर कुछ ऐसा कंटेंट है जिनको हम अपने बच्चों को या फिर फैमिली में किसी मेंबर्स को नहीं दिखा सकते, वो कंटेंट हमने तो देख लिया, लेकिन वो ही तरह के कंटेंट हमें इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन करेंगे फिर नेक्स्ट टाइम तो हमारे होम पेज पर वहाँ पर फीड में मतलब ऑटोमेटिक सजेस्ट होने लग जाता है, सजेस्टेड फॉर you आता रहता है। और वो कंटेंट हमें, क्योंकि हमने इंस्टाग्राम पर देख लिया और इंस्टाग्राम सोचता है कि भाई ये आप इसको पसंद आ रहा है, वो हमें सजेस्ट करता रहता है। तो हम चाहते हैं कि भाई हमारे फैमिली मेम्बर कोई भी ना देख पाए, तो इस तरह की सेटिंग्स हमको करनी है, ये उसी के लिए है। तो यहाँ पर जैसे मैं मोर पर क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं सी मोर सेंसिटिव कंटेंट, यानी आप अपने इस, इस तरह के कंटेंट को और ज़्यादा देखना चाहते हैं तो आपको ये सेटिंग करनी है। दूसरा स्टैंडर्ड, इस पर क्लिक करेंगे तो सी सम सेंसिटिव कंटेंट, यानी कि हमें बहुत कम देखने के लिए मिलेंगे, इन पर एक तरह से रोक लगा देता है ये। जो मतलब जो कंटेंट हमने एक बार देख लिया वो हमें फिर सजेस्ट नहीं करेगा इंस्टाग्राम। इसको सेट करने के बाद हमारे फॉलोअर्स वगैरह के ही, हमारे फॉलोइंग वगैरह के ही, मतलब उनके ही पोस्ट रील्स वगैरह हमें शो होंगे, मतलब फालतू के सजेस्ट में शो, शो नहीं होंगे। जो इंस्टाग्राम हमें सजेस्ट करता रहता है, हमें जिन्हें फॉलो करते हैं उनके ही कंटेंट यहाँ पर शो होते रहेंगे। तो इसको कंफर्म कर देते हैं, ये सेट हो गया है। और इसी तरह की सेटिंग यहाँ पर है सी लेस सेंसिटिव कंटेंट है, बहुत कम आपको ऐसे कंटेंट देखने के लिए मिलेंगे, इंस्टाग्राम आपको सजेस्ट करेगा ही नहीं, तो उसी की सेटिंग आपको करनी है यहाँ पर। तो और दूसरा बैक चलते हैं। बैक चलने के बाद यहाँ पर snooze suggested post in feed, यानी कि इसको हम ऑन कर देंगे तो यहाँ पर सजेस्टेड पोस्ट आर हिडन, In feed for thirty more days, यानी कि तीस दिन तक हमें suggested content दिखाएगा ही नहीं इंस्टाग्राम अगर हम इसको इनेबल कर देंगे तो। मतलब तीस दिन से मतलब ज़्यादा दिन के लिए भी इंस्टाग्राम यहाँ पर स्नूज कर सकता है, यहाँ पर मतलब सभी suggested content को यहाँ पर एक तरह से बिल्कुल रिमूव कर देगा हमारे अकाउंट से। तीस दिनों तक तो हमें शो होंगे ही नहीं इसको अगर आप इनेबल कर देंगे तो। यहाँ पर नीचे है नॉट इंटरेस्टेड, हम जैसे किसी वीडियो में इंटरेस्टेड नहीं है और हमने वहाँ पर उसको नॉट इंटरेस्टेड किया हो तो वो इस फोल्डर में आकर सेव हो जाएंगे। मैंने फिलहाल यहाँ पर सेव नहीं किया है। और यहाँ पर है स्पेसिफिक वर्ड्स एंड फोर्सेस, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम उन वर्ड को ऐड कर सकते हैं। जैसे हो सकता है किसी ने अपने टाइटल में कोई गाली वगैरह लिखी हो, कुछ ऐसे वर्ड का यूज किया हो जो हमें भाई ये तो देखना ही नहीं है, इसमें तो वो कंटेंट मिलेगा जो हमारे मतलब देखने लायक नहीं है, तो उन वर्ड को आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे कोई गलत मिसबिहेव करता है या फिर कुछ ऐसे वर्ड है जिनको मतलब मैं बोल भी नहीं सकता और आप देख भी नहीं सकते, उस, उस, उस तरह के कंटेंट को आप देखना भी नहीं चाहते, तो उन वर्ड को यहाँ पर लिख देना। अगर उन्होंने अपनी वीडियो में उस पोस्ट में इन वर्डों का यूज भी किया होगा तो वो भी आपको शो नहीं होंगे। वो बिल्कुल आप यहाँ पर एक एक करके कॉमा लगा लगा कर उन वर्ड को यहाँ पर लिख सकते हैं और इनको आप बार बार एडिट भी कर सकते हैं, मतलब कि भाई ये वाला वर्ड भी ज़्यादा आ रहा है, ये गंदे वर्ड का यूज ले रहा है, अगर उन्होंने अपने हैशटैग में भी लगाए होंगे तो वो भी आपको कंटेंट यहाँ पर शो नहीं होंगे। तो इस तरह से आप इनको यहाँ पर एक तरह से सेटिंग कर सकते हैं अपने अकाउंट फीड के लिए। और आपकी जो भी मतलब यहाँ पर कुछ गलत एक्टिविटी वाले कंटेंट, कुछ गलत कंटेंट आपको देखने के लिए मिलते हैं, वो यहाँ पर शो नहीं होंगे। तो मैं जैसा आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर चलते हैं, मैं अपने फीड में यहाँ पर दिखाता हूँ। तो यहाँ पर जैसे हम स्क्रॉल करते जाते हैं फीड में तो यहीं पर आते रहते हैं, कुछ ऐसे अकाउंट आते हैं जो भी हमें सजेस्टेड में आते रहते हैं, उन अकाउंट को भी हम नहीं देखना चाहते, तो सभी एक तरह से यहाँ से रिमूव कर देगा। कोई कंटेंट आते हैं सजेस्टेड में गलत कंटेंट, वो भी यहाँ से रिमूव कर देगा, तो उनको हम नहीं देखना चाहते तो इंस्टाग्राम यहाँ पर लाएगा ही नहीं। तो ये काफ़ी बेहतरीन अपडेट है, मतलब एक नया फीचर है जो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हो सकता है मेरे घर में मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को कोई और भी देखता हो, मेरे बच्चे वगैरह हैं, कोई भी देख सकता है। तो और मैंने तो भाई गलती से मेरी कोई रील वगैरह देख ली और उसको मुझे बिल्कुल क्लियर करना पड़ेगा इसके डेटा वगैरह को, तब जाकर वहाँ से रिमूव होगी। लेकिन अगर मैं ऐसा नहीं करता हूँ तो कोई भी इंस्टाग्राम को ओपन करेगा तो वैसा कंटेंट यहाँ पर शो होता रहेगा। तो इसको आप इस suggested content की सेटिंग को जो मैंने बताया आप ऐसे कर सकते हैं और आपका कंटेंट आपको यहाँ पर मतलब ऐसा गलत कंटेंट शो नहीं होगा फिर से सजेस्टेड में। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।